अस्सलाम वालेकुम, I am Bilal Saeed from MobileAreena YouTube channel. Viewers, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Nothing Phone 1 की Pakistan के अंदर क्या प्राइस होने वाली है और इसको कंपेयर करेंगे हम सैमसंग के एक डिवाइस Galaxy A73 5G के साथ, और इसी डिवाइस के साथ ही कंपेयर करके हमें पता चलेगा कि इसकी जो प्राइस है वो पाकिस्तानी मार्केट में अंदाज़न क्या आने वाली है। तो व्यूअर्स, जिनको नहीं पता कि Nothing Phone क्या चीज़ है, Nothing Phone मोबाइल इंडस्ट्री में एक नई कंपनी है और इसके फाउंडर हैं कार्ल पाई। ये वही पर्सन हैं जो कि वन प्लस के को फाउंडर थे, लेकिन अब इन्होंने वन प्लस से अलग होकर अपनी एक नई कंपनी इंट्रोड्यूस करवाई है जिसका नाम है नथिंग। नथिंग के सबसे पहले इन्होंने लॉन्च किए थे ईयरबड्स और अब इन्होंने लॉन्च किया है Nothing Phone 1। इन डिवाइसेस में ख़ास बात क्या है कि इनकी जो बैक है वो ट्रांसपेरेंट है। Nothing Phone 1 की पिक्चर्स को अगर हम यहाँ पर देखें गौर से तो इसके जो सबसे मज़े का आई कैचिंग फीचर है वो है इसके बैक के ऊपर ट्रांसपेरेंट ग्लास और उसमें एलईडीज़ के पैटर्न। ये एलईडीज़ रिंगटोन के साथ पैटर्न बनाती हैं। इसके अलावा चार्जिंग के दौरान आपको ये बताती हैं कि चार्जिंग कितने परसेंट हो चुकी है, और इसके अलावा जब आपका कैमरा यूज़ हो रहा है तो उस वक्त भी ये इंडिकेटर के तौर पर उस वक्त भी ये इंडिकेटर के तौर पर काम आती हैं। Nothing Phone की जो साइड्स हैं वो बिल्कुल फ्लैट है और ऐसा लग रहा है कि इन्होंने आईफोन को टारगेट किया है। तो आइए इसको कंपेयर करते हैं सैमसंग के गैलेक्सी A73 के साथ और देखते हैं कि कौन सा फ़ोन ज़्यादा पॉइंट्स लेता है, और एंड पे देखेंगे कि इसकी जो प्राइस है वो क्या होने वाली है। तो व्यूअर्स, यहाँ पर लेफ्ट साइड पे हमारे पास है Nothing Phone और राइट साइड पे है Samsung Galaxy A73। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि यहाँ पर जो 5G है दोनों के अंदर मौजूद है। लॉन्च डेट जो है वो है जुलाई 2022 और सैमसंग की डिवाइस है मार्च 2022 में, यानी कि ये 5 माह पहले लॉन्च हुई है। दोनों की जो डायमेंशंस हैं वो यहाँ पर तकरीबन सेम सेम आती हैं। वेट के लिहाज से अगर देखा जाए तो सैमसंग का A73 इसका वेट थोड़ा कम है, Nothing Phone का थोड़ा सा ज़्यादा है। Nothing Phone आपको फ्रंट पर और बैक दोनों पर गोरिल्ला ग्लास देता है, जबकि Samsung Galaxy A73 सिर्फ आपको फ्रंट पर प्रोटेक्शन देता है। तो इस लिहाज से ये जो पॉइंट है ये जाएगा Nothing Phone को। इसके अलावा डुअल सिम दोनों के अंदर मौजूद है और यहाँ पर जो मज़े की चीज़ आ जाती है हमारे पास बैक के ऊपर Nothing Phone के वो है multiple LED lights on the back, notification, charging phone, camera fill light. इसके अलावा blinking red light on the back, video recording indicator. और यहाँ पर जो IP53 रेटिंग आती है हमारे पास वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस में Nothing Phone में, जबकि सैमसंग आपको देता है IP67। तो यहाँ पर इसको पॉइंट देंगे हम सैमसंग को। इसके अलावा दोनों के अंदर एमोलेड स्क्रीन आ रही है, दोनों के अंदर 120 हर्ट्ज़ है। सैमसंग आपको देता है मैक्सिमम 800 निट्स, जबकि Nothing Phone आपको दे रहा है यहाँ पर 1200 यानी कि 1200। तो ये पॉइंट जाएगा Nothing Phone को। इसके बाद आता है रेजोल्यूशन, दोनों में सेम है। एंड्रॉयड का वर्जन दोनों के अंदर 12 आ रहा है और चिपसेट दोनों के अंदर सेम आ रही है, स्नैपड्रैगन 778 6 नैनोमीटर के ऊपर जो बेस है। CPU भी सेम है और GPU भी दोनों में ऑलमोस्ट सेम आ रहा है। यहाँ पर आ जाते हैं नीचे, कार्ड स्लॉट जो है वो आपको दे रहा है सैमसंग का फ़ोन, Nothing Phone आपको यहाँ पर कार्ड स्लॉट नहीं दे रहा। ये पॉइंट जाएगा सैमसंग को।
इसके बाद जो बेस वेरिएंट है, Nothing Phone का बेस वेरिएंट एक सौ अट्ठाईस आठ में आएगा और सैमसंग का एक सौ अट्ठाईस छः जी बी में आएगा। तो यहाँ पर ये पॉइंट जाता है Nothing Phone को। इसके बाद आ जाती है कैमरास की बारी। कैमरा के अंदर आपको देता है Nothing Phone टू लेंसेज, जिसमें एक वाइड है और दूसरा अल्ट्रा वाइड है। दोनों में फिफ्टी एम एम, दोनों में फिफ्टी एम पी के लेंसेज हैं। जबकि सैमसंग में आपको अब मिलते हैं क्वाड लेंसेज, 108 का मेन वाइड है, 12 का अल्ट्रा वाइड, 5 का मैक्रो और 5 का डेप्थ। तो जो ज़्यादा लेंसेज हैं वो सैमसंग के अंदर हैं, तो ये हम दे देते हैं पॉइंट Samsung A73 को। सेल्फी कैमरा की बात कर लीजिए, Nothing Phone आपको देता है 16 मेगापिक्सल वाइड, जबकि सैमसंग आपको देता है 32 मेगापिक्सल्स वाइड। और यहाँ पर ये आपको फ्रंट कैमरा में 4K video भी प्रोवाइड कर रहा है सैमसंग का A73। ये पॉइंट भी सैमसंग को ही जाएगा। इसके अलावा अगर आ जाए हम नीचे तो यहाँ पर हमारे पास तमाम स्पेक्स तकरीबन सेम सेम आ रही हैं। USB type C दोनों के अंदर 2.0 है, फिंगरप्रिंट सेंसर दोनों का अंडर डिस्प्ले ऑप्टिकल है। और इसके अलावा बैटरी की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर Nothing Phone में है पैंतालीस सौ एम एच और इसकी जो चार्जिंग है वो है 33 वाट। सैमसंग आपको देता है 5000, लेकिन चार्जिंग स्पीड इसकी कम है। ये पॉइंट जाएगा Nothing Phone को। इसके बाद आ जाती है हमारे पास वायरलेस चार्जिंग की फैसिलिटी Nothing Phone में है। रिवर्स वायरलेस चार्जिंग की भी फैसिलिटी मौजूद है, पावर डिलीवरी और क्विक चार्ज भी मौजूद है। ये पॉइंट भी हम Nothing Phone को ही देते हैं। तो व्यूअर्स, यहाँ पर हमारा जो कंपैरिजन है वो मुकम्मल हुआ है। अगर बात कर लीजिए ब्रांड वैल्यू की, ब्रांड वैल्यू के अंदर Nothing Phone अभी कंपनी न्यू है, लेकिन सैमसंग की जो है उसकी ब्रांड वैल्यू थोड़ी ज़्यादा है। तो इस हवाले से अगर आप चाहें तो यहाँ पर सैमसंग को पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन हम ये पॉइंट सैमसंग को यहाँ पर नहीं दे रहे क्योंकि ये चॉइसेस में आ जाता है। Nothing Phone भी वन प्लस की तरह अपनी मार्केट को जल्द बनाने में कामयाब हो जाएगी। तो इस वक्त जो हमारे पास सूरत हाल है, सैमसंग ने लिए हैं हमसे फोर पॉइंट और Nothing Phone ने लिए हैं फाइव पॉइंट्स। तो आज की वीडियो का जो विनर है, आज के कंपैरिजन का जो विनर है वो है Nothing Phone 1। तो इस वक्त Samsung Galaxy A73 की Pakistan के अंदर प्राइस एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये है और उम्मीद की जा सकती है कि Nothing Phone भी इसके इर्द गिर्द ही कहीं Pakistan में लॉन्च होगा। एक लाख दस हज़ार से एक लाख बीस हज़ार के दौरान ये प्रेडिक्ट इस वक्त किया जा सकता है। इसके जो कैमरे का पैटर्न है वो भी आईफोन की तरह ही यहाँ पर डिज़ाइन किया गया है। तो व्यूअर्स, आपको यहाँ पर बताते चलें कि वन प्लस जब लॉन्च हुई थी तो उन्होंने जो डिवाइसेस लॉन्च करना शुरू की थी उनको नाम दिया था फ्लैगशिप किलर्स का, यानी कि वो ऐसी डिवाइसेस बनाते थे जो कि कम कीमत हों लेकिन दूसरी कंपनीज़ की जो फ्लैगशिप है उनके लेवल की हों। लेकिन Nothing Phone ने ये स्ट्रेटजी नहीं अपनाई, बल्कि यहाँ पर ये जो फ़ोन है ये एक मिड रेंज या अपर मिड रेंज फ़ोन है जो कि टारगेट करेगा तमाम लोगों को। जो लोग फ्लैगशिप डिवाइसेस ले सकते हैं उनको भी ये टारगेट करेगा और जो लोग अपर मिड रेंज फ़ोन लेते हैं उनको भी ये टारगेट करेगा। इस लिहाज से इनकी स्ट्रेटजी बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो व्यूअर्स, उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल MobileAreena को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। It is Bilal Saeed signing off. अल्लाह हाफिज़।